जाति जनगणना का वायदा। प्राइवेटाइजेशन का मतलब ओबीसी को, दलित को, आदिवासी को और गरीब जनरल कास्ट के व्यक्ति को बेरोजगार बनाने का काम है।
नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। जातीय जनगणना पर खुलकर गरजे राहुल गांधी। देखिए, राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर हैं, लोगों से जुड़ रहे हैं और यह कहते नजर आ रहे हैं कि केंद्र सरकार तानाशाही रवैये पर उतर आई है। और अब तो यह भी कह रहे हैं कि दलित आदिवासियों को बेरोजगार कर रही है केंद्र सरकार। देखिए, जातीय जनगणना पर राहुल गांधी ने बड़ा बयान दे दिया है और क्या कुछ कह रहे हैं, कैसे केंद्र सरकार दलित और आदिवासियों को बेरोजगार कर रही है, क्या प्लान है केंद्र सरकार का, सब कुछ बताया है। राहुल गांधी को ही सुनिए।
आज तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर यहां आए और उन्होंने मुझे बताया कि जो वायदा हमने तेलंगाना में किया था, आज उस वायदे को तेलंगाना की सरकार ने पूरा किया है। कौन सा वायदा? जाति जनगणना का वायदा। तेलंगाना में कुछ ही महीनों में पिछड़े वर्ग के लोगों को, आदिवासियों को, दलितों को, जनरल कास्ट के लोगों को, माइनॉरिटी को, सबको पता लग जाएगा कि किसकी कितनी आबादी है। अब मैं आपको यह बोल क्यों रहा हूं? क्योंकि ये जो एचईसी के लोगों को तंग किया जा रहा है, ये पिछड़े वर्ग के लोग हैं, ये आदिवासी हैं, ये दलित हैं, और इनको रोजगार से हटाया जा रहा है और इस एचईसी को प्राइवेटाइज किया जा रहा है। प्राइवेटाइजेशन का मतलब समझिए, प्राइवेटाइजेशन का मतलब ओबीसी को, दलित को, आदिवासी को और गरीब जनरल कास्ट के व्यक्ति को बेरोजगार बनाने का काम है। यह प्राइवेटाइजेशन नहीं है, यह दलितों से, आदिवासियों से, पिछड़ों से, गरीब जनरल कास्ट के लोगों से, माइनॉरिटी के लोगों से चोरी है, ये हो रहा है।
तो आपने सुना राहुल गांधी को, राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर है। देखिए झारखंड में तमाम लोगों से जुड़ रहे हैं, जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं और काफी संख्या में लोग भी राहुल गांधी के भारत जोड़ो न्याय यात्रा से जुड़ रहे हैं। खूब गरज रहे हैं राहुल गांधी और स्पष्ट रूप से कहते नजर आ रहे हैं कि देखिए जातीय जनगणना अब तेलंगाना में भी होगा, हमारी सरकार बनी है और अब बहुत जल्द वहां जातीय जनगणना होगा, क्योंकि केंद्र सरकार की मंशा है कि दलित आदिवासियों को, अति पिछड़ों को बेरोजगार कर दिया जाए, सामान्य वर्ग से जो गरीब हैं उन्हें बेरोजगार कर दिया जाए और इसको लेकर के केंद्र सरकार प्लान कर रही है, प्राइवेटाइजेशन कर रही है और प्राइवेटाइजेशन का मतलब बेरोजगार करना, वो भी दलित आदिवासियों को। देखिए बड़ा षड्यंत्र रचा जा रहा है, जागने की और जागरूक होने की आवश्यकता है। उनकी सरकार तेलंगाना में आई है, वहां जातीय जनगणना होगा, स्पष्ट हो गया है, आंकड़े आएंगे और उस आंकड़ों पर सरकार काम करेगी। राज्य सरकार यानी कि Congress की सरकार जो तेलंगाना में बनी है वो अब तमाम डेटा, जब जातीय जनगणना हो जाएगा उसके बाद जो डेटा आएगा उस पर काम करेगी, विकास का काम, दलित आदिवासी समान वर्ग से जो गरीब हैं, अति पिछड़े हैं, उनके लिए रोजगार के मुद्दे पर काम करेगी। खैर हम तमाम तस्वीरें लगातार अपडेट करते रहेंगे। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।